बात करते हैं OpenNetworkForDigitalCommerce की, which is ONDC in short, जो अलग-अलग व्यापार को मौका दे रहा है आगे बढ़ने का।
बिल्कुल, इस सेगमेंट के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे कि कैसे नेटवर्क, इस नेटवर्क से आप जुड़ सकते हैं, कैसे बिजनेसेस को इससे फ़ायदा हो रहा है। हमारे साथ उपस्थित है आज ओह पिंड के फाउंडर Manik Singh जी। मानिक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much.
सबसे पहले तो हम आपके बिजनेस के बारे में ही जानना चाहेंगे। हम चाहेंगे आप ओह पिंड के बारे में थोड़ा हमें बताइए।
हमारा रेस्टोरेंट करोल बाग में लोकेटेड है and we we are serving Indian, Chinese and sizzlers to our customers, and it is very famous among families, students in that area.
जी। okay. Okay,
हम dining, casual dining plus delivery और फूड पिकअप का हम कस्टमर्स को हम ऑप्शन देते हैं हम।
ओके,
बढ़िया। अ, लेकिन अ, जैसे ONDC नेटवर्क पर अब आप रजिस्टर्ड हैं, तो इस नेटवर्क पर आने के लिए आपको किस चीज़ ने प्रेरित करा?
जी। सी, ONDC सबसे पहले हमारा ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि ONDC है क्या।
बिल्कुल।
हम्म,
ONDC is open network for digital e commerce.
जी।
ये सरकार के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया है इस कंपनी को खड़ा करने के लिए, and it is a non profit organisation.
Got it.
Non profit organisation का मतलब है कि इनकी कमीशंस कम है।
हम्म।
इनकी कमीशन कम होने से हमें व्यापार करने में हमें थोड़ा सा मुनाफा बेटर पड़ता है। जब हम, जब हमारी कमीशन कम होगी तो हम कस्टमर्स को भी थोड़ा रीजनेबल प्राइस हम कस्टमर को भी हम दे सकते हैं। इस तरीके से हम दोनों को, हमें एज अ सेलर और जो कस्टमर है दोनों को ही पैसा बचता है इसमें। तो यही मेन रीज़न था एक ONDC का जुड़ने का।
आपको ONDC के बारे में पता कैसे चला?
ONDC का लगभग दो साल पहले हमने न्यूज़ देखी थी, न्यूज़ में आया था कि ऐसे एक नेटवर्क बन रहा है।
अच्छा, अच्छा।
फिर हमारा जो पॉस था, जैसे हम रेस्टोरेंट्स में हम सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, उन्होंने हमें इन्फॉर्म किया कि आप इनके साथ भी जुड़िए।
हम्म, हम्म। ओके।
तो इस तरीके से हम ONDC, ONDC के साथ जुड़े हम।
अच्छा, ONDC में ऑन बोर्डिंग एक्सपीरियंस की बात करें तो वो कैसा रहा आपका?
Very simple, Very simple.
okay.
आपको कुछ भी नहीं, आपको जो इनके रीसेलर्स हैं आपको उनके साथ कनेक्ट करना है और अपने डॉक्यूमेंट्स, अपना बेसिक केवाईसी आपने इनको शेयर करना है।
हम्म।
विद इन अ डे और टू आपको ये लाइव कर देते हैं।
बिल्कुल, आपने अ, बताया कि ONDC से ना सिर्फ आपको फ़ायदा पहुंच रहा है, जो व्यापारी हैं उन्हें फ़ायदा पहुंच रहा है, बल्कि ये कस्टमर के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन यहीं से एक सवाल उठता है कि आपका अपना जो व्यापार इसके साथ हो रहा है, उसका क्या लाभ है आपको इसके साथ ONDC नेटवर्क पर आने के साथ ही?
हम्म हम्म। देखो, एक तो फ्लेक्सिबिलिटी हमें मिल जाती है।
हम्म।
ONDC में हम अपना एक तो कमीशन कम है, एक तो नंबर वन पॉइंट, और इसका जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं वो हमें, हम अपने हिसाब से जो हमारे कस्टमर्स को भी ठीक लगे, दोनों को जिसमें हो वो हम टर्म्स एंड कंडीशन हम अपनी सेट कर सकते हैं।
हम्म। ट्रू।
हम रिजिड नहीं जैसे दूसरी कंपनीज करती हैं कि आपको यही इस तरीके से ही आपको करना है काम, वो चीज़ नहीं है।
हम्म।
हम, हमारे पास अपनी इंडिपेंडेंस है कि हमें किस हिसाब से टर्म्स एंड कंडीशंस अपनी रखनी है।
ये अ, बाकी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो उसके कंपैरिजन में ये कैसे अलग है?
हम्म। ये बहुत अच्छा है, ट्रांसपेरेंसी बहुत हाई है,
ओके।
ट्रांसपेरेंसी हाई है। मेन चीज़ तो यही यही चीज़ें आ जाती हैं कि कस्टमर, क्योंकि कमीशन कम होने करके, मतलब इनका लगा लो अब जो अगर मैं इनके कॉम्पिटिटर्स की बात करूं तो they are charging commission as minimum as thirty percent और यहाँ पे पाँच परसेंट। जो ट्वेंटी फाइव परसेंट का जब डिफरेंस आ गया कमीशन पे, तो वो आधा बेनिफिट कस्टमर को भी दिया जाता है।
तो आपको क्या लगता है ONDC अ, इतनी ईज़ और ट्रांसपेरेंसी के साथ और इतने ज़्यादा बेनिफिट्स देते हुए काम कर रहा है, ONDC का अपना इसमें क्या बेनिफिट है?
देखो, it is a government initiative, main चीज़ तो यहीं पर आ गई।
हम्म।
और इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है that is a non profit organisation, वो चाहती है कि व्यापारी और कस्टमर दोनों को लाभ हो, दोनों एक विन विन सिचुएशन पर आए।
exactly.
हम्म।
हम्म।
अगर हम मैं अगर कंपैरिजन करूं जो हम जो दूसरी कंपनी से हम काम करते हैं, देखो दोनों को प्रॉफिट रखना बिजनेस का अल्टीमेटली जो एक रीज़न है बिजनेस करने का कि दोनों को प्रॉफिट हो।
हम्म।
एक एक तो रेस्टोरेंट जैसे मेरा हो गया और एक दूसरी कंपनी, अगर मैं दूसरी कंपनी की बात करूं उसको भी प्रॉफिट कमाना है। अल्टीमेटली जब दोनों को प्रॉफिट क्लैश होएगा तो कस्टमर को ज़्यादा पे करना पड़ेगा।
आपको क्या लगता है ONDC के आने से जो बाकी के ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स है, क्या उनके काम में मतलब प्रॉब्लम आई है?
देखो प्रॉब्लम हम तो ये कहते हैं कि हर बंदा वो भी कमाए बट एक रीजनेबल पे आए।
हम्म।
आप इतनी अपनी मार्केट को हम इतना एक्सप्लॉइट ना करें, हम इतनी डोमिनेंस ना दिखाएं कि हम रेस्टोरेंट वाले को या कोई अब जो दूसरे भी जो रिटेलर्स हैं सारा पैसा तुम ही ना कमा लो,
हम्म। हम्म।
हम्म।
कमाना दोनों को है।
बिल्कुल, जैसे कि अ, बहुत सारे ऐसे Sellers हैं जो बहुत अ, जैसे कहते हैं ना वो छोटी-छोटी रेहड़ीज़ लगाते हैं और बहुत ऐसे एरियाज़ में वो भी ONDC पे रजिस्टर कर सकते हैं, वो कैसे कर सकते हैं अगर उन्हें इस बारे में कुछ आपको इन्फॉर्मेशन?
हम्म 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 बिल्कुल, इस चीज़ का तो मेरे को इतना आइडिया नहीं रहेगा।
हाँ, ओके।
हम्म।
मैं अपने व्यापार से रिलेटेड जैसे रेस्टोरेंट का है वो मैं बता सकता हूँ कि ये बहुत सिंपल है।
हम्म।
आप किसी भी अगर जैसे ज़्यादातर रेस्टोरेंट एक बिलिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं या पॉस यूज़ करते हैं, वो इंटीग्रेट करता है इन सब के साथ।
ठीक है।
हम्म।
आपको को कुछ भी नहीं करना है, एक रेस्टोरेंट वाले को अपने पॉस वाले से आप कनेक्ट कर कीजिए,
ओके।
हम्म।
वो आपको इनके साथ आपको कनेक्ट करवा देगा। आपको कुछ भी नहीं, खाली आपको अपनी केवाईसी देनी है,
हम्म।
हम्म।
आपको अपनी बैंक डिटेल्स, आपको अपना मेन्यू, आपका क्या प्रोडक्ट, आप क्या आइटम्स आप सर्व कर रहे हैं, आपको खाली वो देना है और वो आपको ऑनबोर्ड कर देंगे।
बिल्कुल। मानिक जी, एक सवाल है मेरा आपसे।
हाँ जी।
आपने अभी बोला कि ONDC जो है इससे आपका भी फ़ायदा हो रहा है, कस्टमर का भी फ़ायदा हो रहा है।
हम्म जी जी
तो अ, सिंपल भाषा में जो आप समझा रहे हैं उसका ये मतलब है कि ONDC पे रजिस्टर करने से अ, ना सिर्फ अ, एक व्यापारी को फ़ायदा हो रहा है बल्कि कस्टमर को भी उतना ही फ़ायदा मिल रहा है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप Buyers और Sellers के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं ये संदेश देना चाहूँगा कि इसको प्रमोट कीजिए।
ओके।
हम्म।
कस्टमर देखो, customer by the end of the day customer को चीज़ तो यूज़ करनी ही है,
बिल्कुल सही बात है।
बिल्कुल।
और अगर उसको वही चीज़ थोड़ी सस्ती मिले तो इसमें कस्टमर का फ़ायदा है।
हम्म।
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 अगर वो ONDC से कुछ बाय कर रहा है, एक तो वो कम दामों में बाय करेगा और जो वो हमसे लेगा हमें कमीशन भी कम देनी होगी।
हम्म।
तो इस तरीके से दोनों एक विन विन सिचुएशन में आते हैं।
बेसिकली देखिए तो ONDC से अगर सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसी को है तो वो कस्टमर्स को है, क्योंकि
कस्टमर को है, बिल्कुल।
हम्म।
इवेंचुअली अगर आपसे कोई प्राइस ज़्यादा ले रहा है तो सेलर का क्या है, वो थोड़ा प्राइस बढ़ा देगा, तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा अगर किसी का है तो वो कस्टमर का है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। Customer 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 is the king.
हाँ,
<laughs> बिल्कुल।
थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना इतना कीमती समय हमें दिया और हमारे साथ
Okay okay, thank you so much,
थैंक यू Manik ji अ,
आके।
thank you so much.
हमारे साथ जुड़ने के लिए और ONDC के हमें इतने सारे एडवांटेजेस बताने के लिए।